हेलो दोस्तों, हमारे इस YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों हम पढ़ रहे थे पॉलिनोमियल। तो पहला एक्सरसाइज 2.1 हमने पूरी तरीके से क्या कर लिया, कंप्लीट कर लिया। उसमें जो भी कॉन्सेप्ट थे, बेसिक कॉन्सेप्ट, बेसिक फंडामेंटल जो था हमारा, सब कंप्लीट कर लिया। आज देखेंगे एक्सरसाइज नंबर 2.2 के क्वेश्चंस और प्लस इसके कुछ फंडामेंटल फार्मूले, जो इसके कॉन्सेप्ट है वो हम देखेंगे। तो यहाँ हम दो केस में डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो पहला केस हम लिए हैं क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, ठीक है। क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल जिसका जनरल फंक्शन होता है हमारा, जो भी जनरल फॉर्म होता है a x square b x plus c, ठीक है। तो ये इसका जनरल फॉर्म होता है जिसकी डिग्री क्या होती है, इसका पावर 2 है, ठीक है। अब सपोज कर लीजिए इसके अल्फा बीटा दो रूट है, ठीक है। तो सम ऑफ जीरो जो होता है, सम ऑफ जीरो जो होता है माइनस बी बाई क्या होता है ए, यानी कि माइनस कोएफिशिएंट ऑफ एक्स, ठीक है, कोएफिशिएंट ऑफ एक्स। तो कोएफिशिएंट ऑफ एक्स क्या है, बी, ठीक है, और कोएफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर क्या है, ए, ठीक है। तो सम ऑफ जीरो होता है माइनस बी बाई ए। आते हैं दूसरा नंबर पे, प्रोडक्ट ऑफ जीरो होता है कांस्टेंट टर्म, कांस्टेंट टर्म यानी सी, और कोएफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या है, ए, सी बाई ए होता है, ठीक है। अब इसी को ही लिखते हैं alpha plus beta minus b by a, alpha into beta c by a, ठीक है। सपोज कर लीजिए यहाँ पे कोई कोई इक्वेशन हो x square plus 5x plus क्या है 6, सी क्या है इसका 6 है, यानी 6 बाई ए क्या है 1। तो वो हम क्वेश्चन में ब्रीफली डिस्कस करेंगे। अब देखते हैं केस नंबर सेकेंड। तो ये इस पे बेसिक जो एक्सरसाइज है 2.2 पूरी तरीके से इसी पे बेस्ड पे है, ठीक है। बाकी जो केस नंबर सेकंड जो हम बताएंगे वो 2.3 में लागू होगा या फिर 2.4 में, ठीक है। चलिए अब देखते हैं केस नंबर सेकंड। ये आपका इम्पोर्टेंट है फार्मूला, आप इसको नोट्स कर लीजिए। मेरा इतना मतलब था कॉन्सेप्ट आपको समझ में आना चाहिए, फार्मूला आपको समझ में आना चाहिए क्या होता है, ठीक है। अब हम बात करेंगे क्यूबिक पॉलिनोमियल। क्या बात करेंगे, क्यूबिक, ठीक है। अब क्यूबिक फॉर्म पॉलिनोमियल का जनरल इक्वेशन जो होता है, जनरल फॉर्म होता है, वो होता है a x cube plus b x square plus c x plus d। इसके तीन रूट होते हैं, अल्फा बीटा मान लीजिए और गामा होते हैं, ठीक है। तो इसके लिए जो हमारा पहला फार्मूला बनेगा alpha plus beta plus gamma equal to बनेगा माइनस बी बाई ए। दूसरे की बात करें तो अल्फा बीटा beta gamma gamma alpha जो होता है c by ए, ये पॉजिटिव में रहेगा। थर्ड नंबर जो रहेगा हमारा अल्फा बीटा गामा, ठीक है, अल्फा बीटा गामा, तो माइनस डी बाई क्या होता है ए, ठीक है। तो ये इसके फार्मूले होते हैं। अगर यहाँ पे alpha plus beta plus gamma की वैल्यू निकालेंगे तो माइनस बी बाई ए, तो बी किसका हमारा वो है कोएफिशिएंट एक्स स्क्वायर वाले का, ठीक है, और ए किसका है एक्स क्यूब वाले का। बात करें इस वाले का तो सी मतलब क्या है ये वाला एक्स का कोएफिशिएंट, और ए मतलब एक्स क्यूब का कांस्टेंट कोएफिशिएंट। डी क्या है हमारा कांस्टेंट टर्म, और ए क्या है एक्स क्यूब का टर्म। तो ये तीन फार्मूले होते हैं क्यूबिक पॉलिनोमियल के लिए। और क्वाड्रेटिक के लिए हमारे होते हैं alpha plus beta minus b by a, और alpha into beta product of जो होता है हमारा रूट वो क्या होता है हमारा सी बाई ए। तो ये दो केस बनते हैं पूरे एक्सरसाइज में। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज नंबर 2.2 का पहला क्वेश्चन। तो ये दो केस हैं दोस्तों, क्यूबिक पॉलिनोमियल और क्वाड्रेटिक। तो इन फार्मूलों को आपको आना चाहिए, याद होने चाहिए। चलिए क्वेश्चन नंबर पहला उठाते हैं यहाँ पे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आपको पहला दिया है, ठीक है, find the zero of following quadratic polynomial and verify the relation between the zeros and coefficient. चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का जो हमारा पॉलिनोमियल दिया है, पहला का पहला दिया है x square minus 2x plus 8, ठीक है, माइनस 8 दिया है, क्या दिया है माइनस 8। चलिए सबसे पहले तो यहाँ आप देखिए, या तो पहले इसको सॉल्व करके आप इसकी वैल्यूज निकाल सकते हैं, ठीक है। कैसे निकाल सकते हैं, देखिए एक्स स्क्वायर, अब यहाँ पे ऐसा कुछ गुना करिए कि 8 आ जाए और घटाने पे 2x आ जाए। तो यहाँ पे करिए 4x, ठीक है, x बाहर ही रख लीजिए, 4 माइनस 2, 4 दूनी 8, 4 में से 2 गया तो 2, और x बाहर लिख लीजिए, ठीक है। एक्स स्क्वायर यहाँ क्या हो जाएगा 4x minus 2x minus minus plus हो जाएगा माइनस 8। और यहाँ से कॉमन ले लीजिए तो x minus 4, और यहाँ से प्लस 2 कॉमन लेंगे तो x minus 4, ठीक है। तो यहाँ पे दो हमारा रूट बन रहा है, दो वैल्यू बन रही है, एक x plus 2 एक x minus 4। तो इसको 0 को इक्वल दिखा के x की वैल्यू 2 और माइनस 2 और क्या 4 निकाल सकते हैं, ठीक है। दूसरी चीज क्या कर सकते हैं, इस इक्वेशन को लिख लीजिए माइनस 2x minus 8। अब कंपेयर कर दीजिए a x square plus b x plus c, तो a की वैल्यू क्या है 1, b की वैल्यू क्या है माइनस 2, c की वैल्यू क्या है माइनस 8, ठीक है।
अब देखिए यहाँ से जब सॉल्व करेंगे, जो सम ऑफ जीरोस होते हैं, क्या सम ऑफ जीरोस, सम ऑफ जीरोस वो क्या होते हैं हमारे,
यही हमारा होता है। देखिए तो sum of zero alpha plus
beta minus b by a। अब ये अल्फा बीटा मान लो रूट है, यहाँ पे आप पुट कर दीजिए, तो अल्फा क्या है -2 मान लीजिए और बीटा क्या है 4, और यहाँ पे भी रख दीजिए, तो यहाँ पे रखेंगे b कौन सा वैल्यू है आपका, ठीक है, b आपका वैल्यू है, यहाँ से कंपेयर जो किए हैं b, ठीक है, तो b क्या है -2, तो माइनस ऑलरेडी -2 अपान में 1, ठीक है, तो यहाँ आ जाएगा 4 में से 2 गया 2, और ये भी आ जाएगा आपका 2, यानी ये एक दूसरे के बराबर है, यानी ये सही है। लेकिन जो मैं आपको ट्रिक बता रहा हूँ, आपको ऐसे ही सॉल्व करना पड़ रहा है पेपर में, लेकिन आप यहाँ से डायरेक्ट फाइंड आउट कर सकते हैं। अल्फा प्लस बीटा क्या होता है माइनस बी बाई ए, तो यहाँ पे सम ऑफ रूट आप फाइंड आउट कर सकते हैं, तो बी की वैल्यू क्या है -2, तो -2 अपान में आपका ए की वैल्यू क्या है 1, तो अल्फा प्लस बीटा आ गया आपका 2, ठीक है, आपका आंसर दिया होगा 2। सम ऑफ जीरो क्या आएंगे 2। अब प्रोडक्ट की बात करें, अल्फा इंटू बीटा क्या होता है सी बाई ए, तो सी क्या दिया है -8 अपान में ए, ए की वैल्यू 1, तो ये आ गया -8, ठीक है। इस तरीके से आप फाइंड आउट करेंगे, ये भी आप तरीका अपनाएंगे। अब इसमें हमने सम तो फाइंड आउट कर लिया, अब प्रोडक्ट ऑफ जीरो तो आपको फाइंड आउट करना है, ठीक है। प्रोडक्ट ऑफ जीरो क्या होगा,
तो यहाँ पे देखिए
ये क्या होता है alpha into beta minus b by a, तो अल्फा की वैल्यू माने है -2 और बीटा की वैल्यू क्या है 4, ठीक है। और यहाँ पे देखिए सॉरी यहाँ पे alpha into beta c by a होता है, ठीक है, तो सी क्या है हमारा -8 अपान में 1, तो 4 दूनी 8, -8 और -8 एक दूसरे को बराबर आ रहे हैं।
तो ये विधि अपनाएंगे प्लस ये विधि आपको करना होगा ही होगा।
ये बहुत आसान है, इजी से आप निकाल सकते हैं, सम ऑफ जीरो दिखा के ये दो निकाल सकते हैं, प्रोडक्ट ऑफ हमारा जीरो क्या होगा -8। तो ये भी एक विधि है और ये विधि से दोनों विधि से left hand side right hand side से सॉल्व कर सकते हैं, जो भी आपको
अच्छा लगे। चलिए नेक्स्ट अब क्वेश्चन
सॉल्व करते हैं, ठीक है।
ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है सब,
तो ये बेसिक क्वेश्चन है, अभी अभी ज़्यादा खास नहीं है, सिर्फ sum of zero sum of product of zero आपसे पूछता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया है, पहले का सेकंड नंबर आपका दिया है 4s² minus 4s plus 1, ठीक है दोस्तों, ये आपका क्वेश्चन दिया हुआ है।
अब हमने आपको बताया इस इक्वेशन को सॉल्व कर सकते हैं, सॉल्व कर लीजिए 4s² यहाँ पे लिख लीजिए 2 दूनी 4, 2 प्लस 2 कर दीजिए, 2 2 4 और 2 दूनी 4, और यहाँ s लगा दीजिए प्लस 1, 4s² और यहाँ से हो जाएगा 2s minus 2s plus 1। तो यहाँ आपका 2s common जब लेंगे, 2s common जब लेंगे तो बचेगा 2s minus 1, और आगे -1 कॉमन ले लीजिए क्या बचेगा 2s minus 1, यानी 2s minus 1 और 2s minus 1 दो मिले, तो s की वैल्यू 1/2 और 1/2 मिली। ठीक है,
अब बात आई निकालने की,
तो यहाँ पे सम ऑफ जीरो जब निकालेंगे, सम ऑफ जीरो जब निकालेंगे तो अल्फा प्लस बीटा क्या होता है माइनस बी बाई ए। यहाँ पहले इक्वेशन लिखिए 4s² minus 4s plus 1, तो यहाँ कंपेयर कर लीजिए a x square plus b x plus c, s भी लिख सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है। तो a की वैल्यू 4, b की वैल्यू -4, c की वैल्यू क्या है 1। ठीक है,
चलिए अब यहाँ सम ऑफ जीरो
अल्फा मान लो क्या है 1/2 है और ये 1/2, b की वैल्यू क्या है आपकी, सॉरी थोड़ा सा डिस्टरबेंस हो गया। तो यहाँ पे आप देखेंगे थोड़ा सा क्या है कि यहाँ पे आपको b की वैल्यू दिया है -4, तो यहाँ पे -4 अपान में और a की वैल्यू क्या दिया है 4, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, इसको सॉल्व कर लीजिए। अब देखिए बेस बराबर है, बेस बराबर है तो 2 अपान में 2 और आगे हो जाएगा 4 अपान में 4। ठीक है, तो कैंसिल हो गया आपका, क्या हो गया कैंसिल हो गया, ये भी कैंसिल हो गया, तो 1 = 1। ठीक है, ये सम ऑफ जीरो आ जाएगा आपका। सेकेंड आपका प्रोडक्ट ऑफ जीरो क्या होता है c by ए। तो यहाँ से देखिए प्रोडक्ट अल्फा क्या है 1/2, बीटा क्या है 1/2 और c की वैल्यू क्या है आपकी 1 और a की वैल्यू क्या है 4, तो 1/4 इक्वल टू 1/4। ठीक है,
ये आपको दिखाना होगा।
ठीक है,
और आप इजी से यही
फाइंड आउट कर सकते थे alpha plus beta equal to minus b by a, तो alpha plus beta equal to आपका आ जाएगा b minus में है तो -4 अपान में 4। ठीक है, और ये आ जाएगा अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू क्या 1। अब अल्फा इंटू बीटा क्या होता है c by ए, तो c की वैल्यू क्या है अल्फा इंटू बीटा, c की वैल्यू 1 है, a की वैल्यू 4, तो ये आ गया sum of root sum product of root, ये भी आप दिखा सकते हैं।
तो इस तरीके से
sum of zero sum of root of find out कर सकते हैं। ये दोनों क्वेश्चन का आपका सोल्यूशन रहा। ठीक है दोस्तों, I hope ये वीडियो आपको समझ में आई होगी। अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ी सी भी हेल्प करती है तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए क्वेश्चन नए ट्रिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.